जय हिंद साथियों, तो मेरे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। बहुत से दोस्त लोगों का कमेंट आया है कि सर फील्ड क्राफ्ट के बारे में बताइए। जो IT instructor हैं वो फील्ड क्राफ्ट का लेसन पढ़ा रहे हैं, तो फील्ड क्राफ्ट में दिक्कत आ रही है। तो आज हम बात करेंगे फील्ड क्राफ्ट में, क्योंकि ये पूरी फील्ड की ही नौकरी है, तो फील्ड क्राफ्ट के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। एग्जामिनर भी पूछ देता है कभी-कभी कि फील्ड क्राफ्ट क्या होता है, तो आपको बताना है। युद्ध के मैदान में ज़मीन की बनावट के अनुसार अपने तथा अपने शस्त्र को छुपाते हुए टैक्टिकल हरकतों द्वारा दुश्मन के नज़दीक पहुंचकर उस पर अधिक से अधिक कामयाबी हासिल करना फील्ड क्राफ्ट कहलाता है। कितनी सिंपल भाषा है। आपने जंगलों में देखा होगा तो जंगल जैसे मिट्टी की बनावट होती है वैसे कपड़े पहन लेते हैं, या कोई झाड़ी होती है तो झाड़ी जैसे कपड़े, तो वही फील्ड क्राफ्ट होता है। एग्जामिनर ये, ये भी पूछता है कि चीज़ें नज़र क्यों आती हैं, तो आपको बताना है कि सिक्स एस और वन एम का सही इस्तेमाल ना करने से चीज़ें नज़र आती हैं। अब ये सिक्स एस क्या है? पहला है शैडो, ठीक है, सिक्स एस। दूसरा है साइन, तीसरा है सरफेस, चौथा है स्लॉटी, पांचवा है शेप, छठवां है स्पेसिंग और सातवां है मूवमेंट। तो ये आपको पता होनी चाहिए, shadow, sign, surface, silhouette, space, shape, space, movement, ये आपको सबको पता होनी चाहिए। इसका भी विस्तार से बताएगा कि शैडो क्या कहलाती है, छाया। जब भी फील्ड क्राफ्ट में मतलब करते हैं तो आपकी छाया नहीं बननी चाहिए, नहीं तो दुश्मन को पता चल जाएगा। तीसरी होती है चमक। कोई भी चमक चमक वाली वस्तु धारण नहीं करनी चाहिए। पता चलता है कि सूर्य की सनलाइट आपको रिफ्लेक्शन होता है तो चमक पड़ती है, तो दुश्मन को पता चल जाएगा कि यहाँ पर है, तो वो आपके ऊपर गोली दाग सकता है। तीसरी होती है सरफेस, मतलब सतह। ना तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ऊपर हो जाए वो अलग दिखे। चौथा है सिलौटी, मतलब खाका। खाका मतलब जैसी बनावट होती है, कोई पेड़ की बनावट है या गड्ढे की बनावट है, तो मतलब खाका बनाया जाता है। पांचवा होता है शेप। शेप मतलब शक्ल। शक्ल मतलब जैसी शेप में है, कोई मतलब चट्टान है, झाड़ी है, तो उसी शेप में बना देते हैं। ऐसी फासला होना चाहिए और हरकत लास्ट में ये मूवमेंट होता है। तो पहले बात करेंगे सेट के बारे में, छाया। ऑपरेशन, इसमें विस्तृत जानकारी होगी। ऑपरेशन इलाके में किसी वस्तु, जानवर की छाया को देखकर हम अनुमान लगाकर यह देख सकते हैं कि यह किस चीज़ की छाया है। बिल्कुल बात सही है। यदि मनुष्य की छाया है तो उसे शक्ल के हिसाब से देखना चाहिए। हमको छाया को बनाना है, अतः अपनी छाया को टूटी फूटी जगह को देखकर रखते हैं।
हमको छाया के बारे में पता होता है, अगर जानवर होगी तो हम बता देंगे कि ये कोई जानवर की छाया है, पेड़ है तो बता देंगे पेड़ की छाया है। तीसरी हो, दूसरा होता है साइन। जब हम देखभाल पोजीशन में हों तो हमें अपनी चमक चमक को छुपाएँ और दुश्मन को की चमक देखें कि हमें कहीं कोई दुश्मन चमक तो नहीं। सरफेस, ज़मीन से उठी हुई चीज़ों को सरफेस कहते हैं। सरफेस का मतलब ही सतह होता है। नम, अगला नंबर होता है सिलौटी। हम प्रत्येक जवान व जानवर के खाके को पहचानते हैं। यदि ऑपरेशन इलाके में यदि आदमी की निगाहें में हैं तो देखना चाहिए कि हमारा दुश्मन हो सकता है और हम पोस्ट पर कैंप किए किए नहीं तो वहाँ पहुंचकर खाका को बिगाड़ देना चाहिए। जैसे हम जब ऑपरेशन में जाते हैं तब के लिए बताया गया है सिलौटी के लिए कि प्रत्येक जवान व जानवर के खाके को तो पहचानते हैं, यदि ऑपरेशन इलाके में यदि आदमी की निगाहों में है तो देखना चाहिए कि हमारा दुश्मन हो सकता है और हम पोस्ट पर कैंप किए हैं तो वहाँ पहुंचकर खाका को बिगाड़ देना चाहिए। कैंप लगता है जब ऑपरेशन ख़त्म हो जाता है तो अपने खाका और इस चीज़ों को नष्ट कर दिया जाता है। इसमें एग्जामिनर पूछता है तो आपको बता देना है, विस्तृत नहीं पूछेगा, यही पूछेगा चीज़ें क्यों नज़र आती हैं तो उनके बता देना है जो हमने अभी आपको बताया है। ये डाटा मेरा खुद का लिखा हुआ है और आपको जहाँ भी ट्रेनिंग में कहीं दिक्कत हो रही है तो कमेंट में बताएँ जो IT instructor हैं क्या पढ़ा रहे हैं, किस चीज़ में दिक्कत आ रही है, कमांड में या किसी चीज़ में, इंडोर में क्या होगा, आउटडोर में। वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें ग्रुप में। इसके बाद होता है सल्क। सल्क का मतलब होता है शेप, चीज़ों की सल्क, सल्क बोलते हैं ये मतलब एक वैसी लैंग्वेज है, मतलब फोर्स की लैंग्वेज है। हम जिन्हें हम प्रतिदिन देखते हैं, विशेषकर जबकि वह आसपास की चीज़ों की शल्क से अलग हो, दूर से नज़र आती है। देख देखभाल करते समय चीज़ों की शक्ल शक्ल देखकर उनको पहचानना चाहिए। छुपाव प्राप्त करते समय चीज़ों की शक्ल को बिगाड़ देना चाहिए। शक्ल का मतलब होता है शेप, कि किस शेप में है। अगला नंबर है फासला। कुदरती चीज़ों का दारियाना फासला एक जैसा नहीं होता, इसलिए यदि कुछ चीज़ों का दारियाना फासला एक जैसा हो तो कुछ दूर नज़र आ जाती हैं तो आ जाती हैं। अतः देखभाल करते समय जिन चीज़ों का दरमियानी फासला एक जैसा हो उनको ध्यान से देखो और छुपाव प्राप्त करते समय दरमियानी फासला एक जैसा नहीं होना चाहिए। फासले का मतलब ये है कि अब ये जो नेचुरल चीज़ें हैं उनका फासला तो मान लो फिक्स रहता है, पेड़ का फिक्स नहीं रहता, मतलब पेड़ कहीं लगा है फिर ये है। और हम लोगों का मतलब जब फील्ड क्राफ्ट में होते हैं तो ऐसा नहीं कि एक सा फासला दे के चलें या ऐसे, ऐसे में दुश्मन को पता लग जाएगा। अगला नंबर है मूवमेंट। जब भी हरकतें अचानक होती हैं तो वह आम तौर पर आँख को तत्काल दृष्टिगोचर हो जाती है। देखभाल करते समय देखभाल करते समय हरकत को ध्यान रखो और छुपाव हासिल करते समय हरकत ना करें। जब भी आप छुप रहे होते हैं तो हरकत ना करें, ये मूवमेंट कहलाता है। दुश्मन को बिल्कुल भी खबर नहीं लगनी चाहिए कि हम उनके नज़दीक आ गए हैं, हम उन पर अटैक करने वाले हैं। अगर उनको यह जानकारी मिल जाएगी तो आपकी जो फील्ड क्राफ्ट की प्रक्रिया है वो पूर्ण रूप से सही नहीं होगी। तो मेरा सभी साथियों से निवेदन है कि चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपके लाइक और शेयर सब्सक्राइब से एक मेरे को मोटिवेशन मिलेगा और मैं जिस चीज़ में आपको प्रॉब्लम होगी उसमें मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराता रहूँगा। इसी के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय।